तो इसलिए औरते लगाती है माथे के बीच में बिंदी आज हम औरतों को लेकर बात करें तो आपको ये बता दें कि भारती अश्रिंगार प्रथा में बिंदिया की जगे शिरुधारे है 16 श्रिंगारों में से एक बिंदिया जिसके बिना स्त्री का रूप अधूरा है नजर आने में छोटी किन्तु एक बिंदिया स्त्री के रूप को जो निकार दे सकती है वे शायद ही अन्य कोई देवे ललाट पर जहां बिंदि लगाई जाती है वहीं हमारा आग्या चक्र मौजूद होता है यह चक्र हमारे मन को नियंत्रित करता है आयूरवेद के मुताबिक बिंदि लगाना न सिर्फ मस्तक में शांती और शीतलता है तू अहम माना गया है बलकि ये घोर में हनत को दूर करने तथा अच्छी नीन धेतू भी जरूरी है ये को प्रेशर बताते हैं कि मस्तक के बिचों भिचनसों एवं खून का अभिसरन होता है बिंदि लगाने से उस स्थान पर दबाब पड़ता है और सिर्दर्द में काफी राहत महसूस होती है मस्तक का केंदर बिंदू आपकी आखों की मान सपेशियों से जुड़ा हुआ होता है जब हम बिंदि लगाते हैं तो मस्तक से उसका सकारात्मक प्रभाव आखों पर भी पड़ता है ये जगे हमारे मन को नियंत्रित करता है इवं जब भी मन को तलीन किया जाता है तो आग्या चक्र पर ही दबाग दिया जाता है इसी चक्र पर औरते बिंधी लगाती हैं ताकि उनका मन मग रहे